हेलो फ्रेंड्स के रोल में आप सोगी का बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं इस वीडियो में कीवा कैल्सियम के बारे में बात करने वाले हैं मैं इसमें बताऊंगा कि कीवा कैल्सियम को कई से आप इसको यूज कर सकते हैं और यह क्यों जवरी होता है हमारे लिए तो फ्रेंड्स आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और टाइन टू टाइम नोटिफिकेसन पाने के लिए बेल आइकन को दवाना न भूलें इसी तरह के हेल से रिलेटेड वीडियो में बहुत सारे लाता हूं तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं यह जो आप देख रहे हैं यह है कीवा के कल्सियम इस डबे में आपको सब्सक्राइब टाबलेट होते हैं और इसकी कीमत है 119 रूपीज इसकी एस्पारी डे कीवा के टाबलेट्स यह जो आजे इस तरह के दिखते हैं यह पूरा वाय होता है जिनके बीना सहीर का काम करना ही मुश्किल हो जाता है इसलिए इसकी अहमियत को समझना बहुत जवरी है यह मास्पेसियों और हडियों को मजबूत बनाता है किवा केल्सियम कितना जवरी है हम लोगों के लिए अब इसके बारे में बात कर लेते हैं आपको हर रोज कितने कल्सियम की आप सकता है यह आपकी उम्र और लिंक के अधार पर निर्धारित होता है महलाओं के लिए 50 साल की उम्र तक नियमित रूप से 1000 mg कल्सियम की आप सकता होती है और 50 साल के बाद इसकी मातरा बढ़कर 1200 mg कर देना चाहिए वही पुरूसों को 70 साल तक 1000 mg नियमित और 70 साल के बाद 1200 mg नियमित रूप से कल्सियम की जवथ होती है किवा कल्सियम के स्रोथ क्या क्या है अब इसके बारे में बात कर लेते हैं आहार कल्सियम का सबसे अच्छा स्रोथ माना जाता है नियम्द बसायुक्त अहार और दूद के उतपात्कों में कल्सियम भरवूत बरपूर मातरा में पाया जाता है ताजे और पत्तेदार सबजीयों जिसे सोया मिल्क, साबूत अनाज, अंडा, आदिक कल्सियम के स्रोथ हैं पाचमा कैसे कम होता है हमारे सरीर में कल्सियम अगर आपके सरीर में कल्सियम की कमी हो जाए तो हडियां कम जोड़ हो सकती है इसके अलाव कल्सियम सरीर में हडियों में ही एकत्र हो जाते हैं इसलिए जबूरी है कि आप नियमित रूप से ब्याम करें ब्याम करने के अभाब में मास्पेसियां टाइट हो जाती है जिसे हडियों की बनावट पर असर नहीं पड़ता है और केल्सियम एकत्र करने की छमता भी कम हो सकती है तो फ्रेंड्स यह वीडियो आपको कैसा लगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ सेयर करें मैं इसी तरह के हैसे लिजियों करें